हलो फ्रेंड्स हमारे यूट्टूब चैनल घर संसार वास्तु शास्त्र में आपका हार्दिक स्वागत है फ्रेंड्स आपको मैं बताने चाह रहा हूं धन से भरा रहेगा आपका पर्स करें यह उपाए इस जानकारी को बताने से पहले यह मैं आपको बता दूँ हमारे यूट्टूब चैनल घर संसार वास्तु सास्त्र को आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्रीज सब्सक्राइब कर ले क्योंकि हम इसी चैनल के माध्यम से वास्तु सास्त्र से सम्मंदित वो सारी जानकारिया लेकर आएंगे जिनें आप अपनाएंगे तो आपके घर संसार में सुख सम्रिद्धी आएगी रुपियों की चाहत किसे नहीं होती हर कोई चाहता है कि उसे कभी पैसो की कमी न रहे अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी चेप में रखा बर्स हमेशा रुपियों से भरा रहे और कभी खाली न हो तो यह चमतकारी उपाय जरूर अजमाएं चानिए कौन सा है यह उपाय और कैसे करना है इसे इस प्रभाव कारी उपाय को करने के लिए शनिवार का दिन चुने शनिवार के दिन किसी पीपल के पेड़ के पास जाकर एक पत्ता तोड़कर घर लाएं अब इस पीपल के पत्ते को कंगा जल से धोकर उसके उपर हल्दी के गोल से दाई हाथ की अनामी का उंगली से हिंग लिखें हिंग लिखने के पश्चात पीपल के इस पत्ते को धूप दीप दिखाएं और पूजन कर अपने पर्स में रख लें इस पत्ते को सबताह बर अपनी जेब में रखें और अगले शनिवार दुसरा पत्ता तोड़ कर लाएं और यही क्रम दोहराएं हर शनिवार इस क्रम को दोहराएं और नया पत्ता अपने पर्स में रख लें पूराने पत्ते को जेब से निकाल कर किसी पवित्र अस्थान पर रख दें या फिर बहते पानी में परवाहित कर दें इस बात का विशेश ध्यान रखें की पूराने पत्ते को किसी अशुद्ध अस्थान पर बिलकुल ना रखें ना ही कचरे में फेकें कुछ समय तक लगातार इस परियोग को करते रहने से आपको इसका असर महसूस होने लगेगा आपका पर्स हमेशा रुपियों से भरा रहेगा और किसी भी प्रकार से पैसों की कमी नहीं होगी तो ये थे फ्रेंड्स धन से भरा रहेगा आपका पर्स करें या उपाए फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज लाइक और शेर करना ना भूलें साथी साथ सब्सक्राइब करना भी ना भूलें भगवान आपके और आपके परिवार को हमेशा खुच रखे धन्यवाद